मॉर्निंग आशीष, बताएँ क्या कह रही हैं आज की रिपोर्ट्स?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। देखिए हिंडाल्को सुर्खियों में तो वहीं से शुरुआत करते हैं। सीएलएसए ने जो है रेटिंग को तो अपग्रेड कर दिया, आप खरीदारी की राय दे रहे, लेकिन जो लक्ष्य है वो छह सौ पचानवे से घटाकर 580 कर दिया। 423 की कल की क्लोजिंग है। और खास बात यह भी कह रहे हैं कि पहले जो है इसके टारगेट में यानी छह सौ पचानवे में ये फैक्टर कर रहे थे कि जो एल्यूमिनियम की कीमतें अट्ठाईस डॉलर के करीब होंगी, अब 2000 डॉलर के आसपास का जो है अनुमान लगाकर चल रहे हैं। और ये मान रहे हैं कि जो नोवेलिस के नतीजे हैं इसमें कुछ वन ऑफ एडजस्टमेंट भी है, इसके चलते जो इनके मुनाफे का आंकड़ा है वो अनुमान से कमजोर है। मैक्वारी ने आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है करीब 690 के लक्ष्य के लिए। वहीं जेफरीज देखें तो होल्ड की राय को बरकरार रखे हैं, लेकिन लक्ष्य बहुत ज्यादा काटा है। पहले सात सौ रुपए के लिए देखिए होल्ड की राय दे रहे थे, अब 475 का लक्ष्य दे दिया, केवल 423 की जो है कल की क्लोजिंग है। पेट्रोनेट एलएनजी यहाँ पर भी नतीजों का असर देखने को मिलेगा। रिपोर्ट्स में कुछ खास नहीं है। क्रेडिट स्विस न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखे हैं, 213 की क्लोजिंग है, दो सौ पैंतीस रुपए का लक्ष्य दे रहे हैं। जेफरीज ने खरीदारी की राय को बरकरार रखा है, ज्यादा बुलिश है क्योंकि तीन सौ बीस रुपए का लक्ष्य दे रहे हैं। पंजाब नेशनल बैंक यहाँ पर भी देखिए नतीजों का इंपैक्ट देखने को मिलेगा। मॉर्गन स्टैनली की तरफ से रिपोर्ट आई है, इक्वल वेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, तैंतीस रुपए की कल की क्लोजिंग क्लोजिंग है, इकतालीस रुपए का लक्ष्य दे रहे हैं। और ये मान रहे कि नतीजे जो बैंक ने पेश किए वो इनके अनुमान से कमजोर है, लेकिन खास बात यह भी है कि वैल्यूएशन अभी भी अगर आप देखें तो एफ आई ट्वेंटी थ्री बुक के लिहाज से पॉइंट थ्री टाइम्स की है, तो इन्हें इक्वल वेट यानी ठीक ठाक नजर आ रही है, तो यहाँ पर भी फोकस रहेगा। HCL Tech Bank of America की तरफ से रिपोर्ट है, खरीदारी किराए को बरकरार रखा है, ऊंचा लक्ष्य है, एक हजार इकसठ रुपए की कल की क्लोजिंग है, तेरह सौ रुपए का लक्ष्य दे रहे हैं। जेफरीज देखें तो खरीदारी किराए को बरकरार रखे हुए तेरह सौ साठ रुपए के लक्ष्य के लिए। भारतीय एयरटेल पर मैक्वारी आउट परफॉर्म की रेटिंग दे रहे हैं, आठ सौ छियालीस रुपए का लक्ष्य दिया। सन फार्मा पर क्रेडिट स्विस न्यूट्रल की राय दे रहे हैं आठ सौ दस के लक्ष्य के लिए। और अंत में पॉलीकैब, यहाँ पर दो ब्रोकरेज हाउस की तरफ से अच्छी रिपोर्ट है, जेफरीज खरीदारी की राय को बरकरार रखे हैं, लक्ष्य थोड़ा सा बढ़ाया, पच्चीस रुपए बढ़ाकर तैंतीस सौ पच्चीस कर दिया है। सिटी ने भी खरीदारी की राय को बरकरार रखा है और लक्ष्य जो है बढ़ाकर दो हजार नौ सौ अट्ठावन रुपए कर दिया।
ओके, तो ये है आपके सारी की सारी रिपोर्ट्स, जिसमें खराब रिपोर्ट्स है हिंडाल्को पर और मजबूत रिपोर्ट्स है पॉलीकैब पर। ये सबसे बढ़िया रिपोर्ट्स आती है। देखिए दोनों ही ब्रोकरेजेस ने टारगेट बढ़ाए, जेफरीज तैंतीस सौ पच्चीस पॉलीकैब पर, और वहीं हिंडाल्को पे देखें तो हो हो दिल तोड़ने वाले टारगेट है आशीष।
चार सौ पचहत्तर सर
जेफरीज सात सौ से सीधा बीच में कहीं कोई सपोर्ट ही नहीं टेक्निकली चार्ट पे।
सीधा।
माय गॉड. ओके, भाव 423 वैसे हो चुका है ऑलरेडी।